Hello everyone, welcome back in our channel. दोस्तों आप सभी का स्वागत है, मैं हूं कपिल। तो आज इस वीडियो हम देखेंगे क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व को। हम आपको 100 plus important previous year TET exam में, डिफरेंट डिफरेंट TET exam में किस तरीके से आपके मैथ के क्वेश्चन पूछेंगे, चाहे PAPER 1 हो चाहे आपका PAPER 2 हो, दोनों ही पेपर्स के लिए ही आपके ये 100 इंपॉर्टेंट प्रीवियस ईयर की जो हम क्वेश्चन आपको प्रोवाइड करा रहे हैं वो आपके लिए काफ़ी रहेंगे। देखो आता हमें सब कुछ है, बट एक ज़रूरत है हम अच्छे से एक रिवीजन की, वो आप हमारे साथ यहाँ पे मिलके कर सकते हैं। इससे पहले मैंने क्वेश्चन नंबर 11 तक का जो वीडियो मैंने पहले ही अपलोड कर दिया है और डेली बेसिस पर आपको ना वन बाई वन हर एक क्वेश्चन का जो वीडियो है उसके साथ साथ रिलेटेड किस तरीके से और भी जो क्वेश्चन आपसे पूछे गए हैं वो भी वीडियोस में आपको प्रोवाइड कराए जा रहे हैं, आप जाके देख लीजिएगा। ना बात करते हैं आज के इस क्वेश्चन नंबर 12 की। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका, और क्वेश्चन ये PAPER 1 में तो पूछा ही जाता है, साथ साथ आपका PAPER 2 में भी पूछा गया है। तो ये क्वेश्चन हमने CTET 2022 से पिक किया है, ये PAPER 2 का क्वेश्चन है। साथ साथ ये 21, 17, 16 में आपसे PAPER 1 में भी क्वेश्चन पूछा गया है और डिस्ट्रिक्ट बदल कर ये आपसे MPTET, UPTET में भी आपसे क्वेश्चन पूछा गया है। इस वीडियो में दो क्वेश्चंस देखेंगे, चलिए जल्दी से स्टार्ट करते हैं। पहले क्वेश्चन को किस तरीके से सॉल्व किया जाएगा। क्वेश्चन में आपसे बोला गया है थ्री होल वन बाई टू समकोणों में डिग्रियों की जो संख्या है वो आपकी कितनी है। क्वेश्चन दोनों लैंग्वेज में मैंने लिख रखा है, थंबनेल पे सिर्फ ना एक ही लैंग्वेज यूज़ किया जाता है क्योंकि ना इतना स्पेस वहाँ होता नहीं है कि दोनों लैंग्वेज के साथ हम क्वेश्चन को अपलोड कर पाएँ, ठीक है ना। तो now number of degrees in three whole one by two in right angle, okay. तो कितने आपके राइट एंगल्स में ये डिग्री होंगी थ्री होल वन बाई टू में, वो आपको बताना है। तो क्वेश्चन में बोला गया थ्री होल वन बाई टू दे रखा है, थ्री होल वन बाई टू समकोण यानी कि राइट एंगल, राइट एंगल आपका होता है 90 डिग्री का, और कितने में पूछा गया थ्री होल वन बाई टू में। तो आपको क्या करना है, थ्री होल वन बाई टू ले लेना है किसका, 90 डिग्री का। थ्री होल वन बाई टू आपका होता है थ्री टू ज़ा सिक्स और one seven, seven by two multiply आपका हो जाएगा 90 डिग्री, ओके। और इसको आप यहाँ पे आसानी से सॉल्व यहाँ पे आप कर सकते हैं। 2 से ये आपका यहाँ पे कट हो जाएगा कितने टाइम, 2 से आपके 45 टाइम कट होगा, तो रिमेनिंग टर्म आपका बचेगा सेवन इंटू फोर्टी फाइव। जब आप इसका 7 से मल्टीप्लाई करेंगे, सेवन फाइव से आपका होता है थर्टी फाइव, थर्टी फाइव का फाइव आ गया, कैरी चला गया कितने का, 3 का, और सेवन फोर द ट्वेंटी एट और वन थर्टी वन यानी कि थ्री हंड्रेड फिफ्टीन, यानी कि जिसका जो ऑप्शन है वो ऑप्शन बी आपका एकदम सही हो जाएगा। उम्मीद है आपको ये जो क्वेश्चन है वो समझ आ गया होगा। अगर कोई भी थोड़ा सा भी डाउट रह गया तो चलिए वो आपका क्वेश्चन नंबर 2 में आपका यहाँ पे क्लियर हो जाएगा। ये क्वेश्चन मैंने पिक किया है 2015 से, जैसा मैंने बोला लगातार कंटिन्यू आपसे एग्जाम में पूछा जा रहा है दोनों पेपरों में, ठीक है ना। और साथ साथ अदर भी एग्जाम जैसे UPTET और इसके अलावा अदर कहीं भी कॉम्पिटेटिव आपके एग्जाम रहते हैं, वहाँ पर अगर इससे रिलेटेड आपका टॉपिक है तो बिलीव करिए ये प्लेलिस्ट आपको वहाँ भी काफ़ी हेल्पफुल रहेगी। तो क्वेश्चन में बोला गया है 2 और दो तिहाई समकोणों में डिग्रियों की संख्या, यानी कि दो और दो तिहाई यानी कि टू थर्ड, टू और टू थर्ड में 90 डिग्री जित कितने एंगल, उनकी डिग्रियों की संख्या आपको बतानी कितने आपके वहाँ पे हो सकते हैं। तो अब इसको सिंप्लीफाई किया जाएगा, मिक्स फ्रैक्शन इसको सॉल्व करेंगे पहले। थ्री टू जा सिक्स, सिक्स और टू आपका होता है एट, एट अपॉन थ्री हो गया। मल्टीप्लाई आपको 90 से करना है क्योंकि समकोणों में आपकी डिग्रियों की संख्या यानी कि राइट एंगल्स में आपसे पूछी गई है। तो थ्री से आपका ये यहाँ पे थर्टी टाइम आपका कैंसिल आउट हो जाएगा, तो रिमेनिंग टर्म आपका बचा eight into thirty. Eight into thirty आप जब आप करोगे you will get two hundred forty, यानी कि जो डिग्रियों की जो संख्या होगी आपके यहाँ पे 240, यानी कि ऑप्शन जो है इसका ए ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। तो ये था आज का हमारा क्वेश्चन नंबर 12, जिसमें आपने दो क्वेश्चन देखे किस तरीके से आपसे CTET PAPER 1 चाहे PAPER 2 हो, इसके अलावा अदर भी कोई भी TET EXAM रहता वहाँ भी आपसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है। उम्मीद है आपका जो डाउट है वो क्लियर आपका हो चुका होगा। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में एक और नए क्वेश्चन के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। Take care and wait for the next video.